टीवी के मोस्ट पॉपलर रियल लाइफ कपल दिपिका ककड और शॉयब इबराहिम जुलाई में अपने पहले बेबी का वेलकम करने के लिए पूरी तरीक इसे रही है और इसी बीच दिपिका ककड ने माँ बनने के बाद आक्टिंग छोड़ने की खबरे भी सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है और इस खबर से एक्टरिस के फैन्स बेहत निराश है दरसल दिपिका ककड एक बहतरीन एक्टरिस के रूप में काफी पॉपिलर है उनकी अच्छी खासी फैन फॉलिंग भी है वहीं अब दिपिका ककड ने टीवी चोड़ने के रियूमर्स पर रियाक्शन दिया है जल्दमा बनने वाली दिपिका ककड ने हमारी सहयोगी इटाइम्स टीवी को बताया कि उन्हें गलत समझा गया है और उनकी बात का गलत मतलब निकाला गया है दिपिका ने कहा कि उनका एक्टिंग छोड़ने का कोई इरादा नहीं है उन्होंने कहा कि वो अपने बच्चे को समय देने के लिए कुछ सालों का ब्रेक जरूर ले सकती है दिपिका ककड ने आगे कहा उन्हें हाउस वाइफ होने में मज़ा आता है सालों तक देली स्टोप में काम करने के बाद एक होम मेकर की लाइफ के लिए वो तरस्ती रही है लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उन्होंने एक्टिंग को छोड़ दिया दिपिका ककड ने कहा कि अगर बच्चे के जन्म के बाद उन्हें कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिलता है तो वो जल्द ही फिर से काम शुरू कर सकती है उन्होंने कहा कि बच्चे के दुनिया में आने के बाद ही तै दिपिका का करने आगे कहा कि वो old school parenting में विश्वास करती है दिपिका को लगता है कि जब बच्चा छोटा होता है तो उसे अपनी मां की ज़रुत होती है दिपिका का करने कहा कि वो mother hood के उस face को miss नहीं करना चाहेंगी उन्होंने कहा कि वो अपने बच्चे के लिए तब जागना चाहेंगी जब उसका एक्जाम होगा और वो regular काम करना चाहेंगी दिपिका का करने आगे कहा कि वो अपने pregnancy को खूब enjoy कर रही है और ये जिन्दिगी का सपना है दिपिका ककड के मुताबिक उनके मन में उन महिलाओं के लिए बहुत सम्मान है जो मदर हुड, काम और घर को एक साथ संभालती है वैसे आपको बता दे दिपिका ककड और शोहिब इब्राहिम की शादी साल 2018 में हुई थी दोनों को अपने शो ससुराल सिमर का के सेट पर प्यार हो गया था इसके बाद इनोंने साथ जिन्दगी बिताने का फैसला किया दिपिका की एक दूसरी शादी है, उनकी शादी पहले एक पालिट सूरी थी वो ससुराल सिमर का से घर घर में काफी जादा पॉपिलर हो गई यही वज़ा है कि उनकी व्लॉक्स देखना फैन्स काफी पसंद करते है इसके बाद वो सलमान खान की रियाल्टी शो बिग बॉस 12 की भी विनर रह चुकी है वेल दिपिका ने ये बात तो साफ कर दी है कि उनका एक्टिंग छोड़ने का कोई भी इरादा नहीं है वेल इस बारे में आपकी क्या राय है आप भी हमें जल्दी से कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताएं और एंटर्टेन्मेंट से चुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें अन्बिटी एंटर्टेन्मेंट